Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे एक छुपे हुए फाइनेंस सेक्टर के स्टॉक की। Limelight से दूर है अभी, लेकिन जब Limelight में आता है तो आपको पता ही भाई किस तरीके से आपको पॉजिटिविटी देखने को मिलती है। ये फाइनेंस सेक्टर का स्टॉक है और प्रॉफिटेबिलिटी जरूर देखनी चाहिए भाई, प्रॉफिट कितना कमा रहा है, किस तरीके से रेवेन्यू जनरेट हो रहा है, प्रॉफिट कमा रहा है कि नहीं कमा रहा, दैट इज इंपॉर्टेंट पार्ट. तो चलिए समझने की कोशिश करते हैं स्टॉक को, प्राइस एक्शन देखेंगे और प्रॉफिटेबिलिटी देखेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पर क्लिक करके। प्राइस एक्शन में देखिए, देखिए हमारा मेजर जो यहाँ पे मोटो होता है वो ये होता है कि practice. Price action basics, common basics जो है आपको हर जगह मिल जाएंगे, लेकिन उसको एक बहुत ही साधारण भाषा में समझाने के लिए हमने यहाँ पे प्राइस एक्शन की सीरीज आपके लिए रखी है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको कहता हूँ कि भाई टेन परसेंट ये सीखने का पार्ट, लेकिन नब्बे प्रतिशत जो है वो आपको प्रैक्टिस, प्रैक्टिस में जो टाइम स्पेंड करना है वो नाइन्टी परसेंट, बिकॉज वो आपके माइंड में चीज़ों को सेट करेगा और तभी एक माइंड सेट क्रिएट होगा। समझो आप इसको, माइंड सेट की जब भी हम बात करते हैं तो एक माइंड में चीज़ों को सेट करना और वो भी प्रैक्टिस के साथ चीज़ें आपकी सेट होंगी माइंड में, तभी एक माइंड सेट क्रिएट होगा, कॉन्फिडेंस तभी आप आएगा। तो चलिए डिटेल में समझते हैं आगे जो हम स्टॉक के बारे में बात कर रहे हैं। और ये प्राइस एक्शन की सीरीज, इसको ज्वाइन कीजिए, देखिए, समझिए और प्रैक्टिस कीजिए। आज हम बात करने वाले हैं एक स्टॉक की जिसका नाम है पैसालो डिजिटल। पैसालो डिजिटल, देखिए फाइनेंस का स्टॉक है, नाम भी बढ़िया है पैसालो डिजिटल। दस प्रतिशत की रैली भी आई थी, उम्मीद इससे थी बढ़िया वाली। तीन हज़ार करोड़ का भी मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और अगर मैं इसके प्रॉफिटेबिलिटी रेवेन्यू ग्रोथ को देखूँ तो बढ़िया, लेकिन देखिए जरा प्रॉफिट को देखिए, चार सौ पाँच सौ करोड़ के रेवेन्यू में देखिए नब्बे करोड़ सौ करोड़ का प्रॉफिट छाप रहा है, देख सकते हो। बिफोर टैक्स तो देखिए डेढ़ सौ करोड़, अभी कितना एक सौ ग्यारह करोड़। नंबर्स काफ़ी अमेजिंग लग रहे होंगे आपको इस पैसालो डिजिटल के। पैसालो डिजिटल जो है एक लेन देन की कंपनी है, आप इसके बारे में देख सकते हो, समझ सकते हो। एक एनबीएफसी कंपनी है जो कि मैं कहूँगा बहुत सारे लोगों को पैसा देती है और उनसे फिर उससे इंटरेस्ट यहाँ पे लेती है। तो इसके कमाई का जरिया ही ये है। ये देखिए इसके जो सब्सिडरी है जैसे नूपुर फिनवेस्ट है, ये देखिए, और, और जैसा मैंने आपको कहा बहुत सारे छोटे, मतलब आप इसको देखिए कि जो स्मॉल टिकट साइज वाले लोग हैं वो इसके एरिया में है कि मतलब कि जितने भी टिकट है स्मॉल फाइनेंस डिवीजन इसका है, और उसके बाद कॉर्पोरेट लोन डिवीजन भी इसका है। अलग अलग टिकट साइजेस के लोन प्रोवाइड करता है, बेसिकली फाइनेंस का स्टॉक है। अभी रिसेंटली अगर हम चर्चा करें फाइनेंस सेक्टर के, हमने बहुत सारे स्टॉक्स के ऊपर फोकस किया था जिसमें L and T finance, Mahindra and Mahindra finance जैसे प्लेयर्स थे, जियोजित फाइनेंशियल सर्विसेज वाले प्लेयर्स थे, तो उनको बहुत ही सटीक टाइम पे समझा था और उसके बाद उन स्टॉक्स ने बहुत ही बेहतरीन रैलीज भी आपको दी।
लेकिन आज इस पैसा लो को हम क्यों डिस्कस कर रहे हैं, जरा चलते हैं इसके प्राइस एक्शन के ऊपर और वहां से समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, कोई भी स्टॉक जब रडार में आता है, मैं आपको कहता हूँ कि बार बार उसको समझना है, उसको समझिए, लेकिन उसको वॉच लिस्ट में ऐड कर दीजिए। लेकिन कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस जब रैली स्टार्ट होती है तो एक कॉन्फिडेंस आता है जब आपके सामने साइकिल स्टार्ट होती है। जैसे स्टॉक में अभी हम डेली के साइकिल पे हैं, आपको कभी भी कोई स्टॉक, अभी एक हमारे पास कुछ क्वेश्चन पे भी आए थे, मेल पे क्वेश्चन आए थे कि हम किस तरीके से समझें कैंडल बाय कैंडल, जैसे आ, इस तरीके से आपके पास ये फॉर्मेशन है, एक लो का आइडेंटिफिकेशन का फॉर्मेशन है, किस तरीके से समझें। तो मैं आपको यही कहूँगा, इस क्वेश्चन का आंसर यह है कि आप इसको ओवरऑल तरीके से समझें, इसको एक पर्टिकुलर फॉर्मेशन की तरफ यहाँ पे मतलब जेनेरिक वे में लें कि किस तरीके से ओवरऑल चार्ट में बड़े टाइम फ्रेम में कैसा फॉर्मेशन हो रहा है, छोटे टाइम फ्रेम में साइकिल पे कैसा फॉर्मेशन हो रहा है, that will be the part. मतलब जो हम ये पार्ट कह रहे हैं, देखिए मान लो यहाँ पे करेक्शन रिजॉल्व हुई, तो आपको ऐसा नहीं कि बिल्कुल एग्जैक्ट इस तरीके से सिचुएशन देखने को मिलेगी। कई बार ऐसे जिग जैग वाली सिचुएशन भी आपको देखने को मिल सकती है। यहाँ पे जब ये जॉइंट फॉर्मेशन होगा बिल्कुल एग्जैक्ट आइडियल सिचुएशन नहीं होगी, तो अलग तरीके से फॉर्मेशन होगी, लेकिन वहाँ पे कंसोलिडेशन, एक साइकिल स्टार्ट होना, so that is the important part. तो इसीलिए अक्रॉस टाइम फ्रेम देखना हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अक्रॉस टाइम फ्रेम मतलब बड़े टाइम फ्रेम पे क्या चल रहा है, छोटे टाइम फ्रेम पे क्या चल रहा है, साइकिल कहाँ पे है, इसको देखते हैं बड़े टाइम फ्रेम पे। अब ये देखिए बड़े टाइम फ्रेम पे, एक तो छोटे टाइम फ्रेम पे, दूसरा ये वीकली पे भी 200 SMA के इर्द गिर्द सपोर्ट ले रहा है। So again that is the important part. ये स्टॉक इसलिए रडार में आया है, पैसा लो डिजिटल अभी कहाँ पे है, 6970 के लेवल का, लेकिन आपने देखा होगा एक बेहतरीन तरीके से प्रॉफिट छाप रहा है। अगर इसके मैं रिसेंट नियर बाय टारगेट को भी देखूं उससे ऊपर का, तो ये जोन भी देखो तो करंट लेवल से अच्छे खासे ऊपर 40-50% का जो है आ, मोटो रखता है, 40-50% का पोटेंशियल रखता है यहाँ तक पहुंचने में। फिर आगे की रैली की कहानी आगे देखेंगे। छोटा स्टॉक है और आप देख रहे हो कैसी सिचुएशन आपको वीकली पे 200 SMA का बेस और साथ में डेली पे। तो इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि बार बार एक चीज़ कहते हैं कि भाई जिस तरीके से साइकिल हमें लो रिस्क की अपॉर्चुनिटी देती है, उस तरीके से पेशेंस, कभी किसी स्टॉक में एंटर करते हो, जैसे मैं आपको बार बार कहता हूँ कि डेली की साइकिल आपके अगर बेरिश है तो अवॉइड करें, तो आपके टाइम को बचाती है, आपके पैसे को बचाती है। जरा देखिए ये 77 का लेवल है जहाँ पे डेली की बेरिश साइकिल स्टार्ट हुई और ये कहाँ गया देखिए 47 के लेवल तक गया कि नहीं गया, देखिए अच्छा खासा फॉल हुआ, लेकिन अब वापस बुलिश साइकिल स्टार्ट हुई, तो अपॉर्चुनिटी और विद रिस्क मैनेजमेंट पार्ट, तो रिस्क मैनेजमेंट भी इंपॉर्टेंट हो गया और साथ में बेरिश साइकिल में स्टॉक में हमें दूर निकल जाना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, अपॉर्चुनिटी आएगी, बुलिश साइकिल स्टार्ट होगी, हम ग्रैब करेंगे उसको, वो भी रिस्क मैनेजमेंट के साथ।
ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। रिस्क मैनेजमेंट ही पिक्चर में आना चाहिए हमेशा, रिस्क मैनेजमेंट पिक्चर में आना चाहिए। और जब भी हम देखें, क्योंकि डेली का टाइम फ्रेम भी अगर आप देखोगे तो कोई छोटा टाइम फ्रेम नहीं है, डेली की साइकिल भी कोई छोटी साइकिल नहीं है। जब वो पॉजिटिव साइकिल चलती है तो कई महीनों तक चलती है। तो इसीलिए डेली की साइकिल को भी अगर आप देखो और बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से तो अच्छा खासा पेशेंस वहाँ पे भी आपको देखने को मिलता है। और जब वीकली के साइकिल की बात करते हैं तो वहाँ और पेशेंस है चाहिए। तो पेशेंस का अगर आप रोल देखोगे तो एक बहुत बड़ा रोल है मार्केट में। पेशेंस का क्या बड़ा रोल, और जब आप बड़े टाइम फ्रेम वाइज चलते हो। इन द सिमिलर वे अगर आप देखोगे छोटे टाइम फ्रेम जैसे पंद्रह मिनट पाँच मिनट, उनमें भी पेशेंस का रोल है, लेकिन वो as per the time frame पाँच मिनट के हिसाब से वो आपको ज़्यादा टाइम पेशेंस लगेगा। ये, ये है कि as per the time frame आपका अपना पेशेंस जोन होगा उस टाइम फ्रेम के हिसाब से। So that is the part कि आप बड़े टाइम फ्रेम छोटे टाइम फ्रेम, अगर आप कम शॉर्ट टर्म में जाना चाहते हो तो पंद्रह मिनट पाँच मिनट या फिर मैं कहूँगा आवरली, इनकी साइकिल्स के हिसाब से चल सकते हो। लेकिन अगर आपको बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से जाना है क्योंकि ये रिलायबल है, और स्मॉल कैप और मिड कैप स्टॉक्स की जब भी हम बात करते हैं तो मैं आपको कहता हूँ थोड़ा बड़े टाइम फ्रेम पे सोचिए, उनको आप आवरली या फिर उससे छोटे टाइम फ्रेम पे नहीं सोच सकते हो क्योंकि वो small cap mid cap segment के है, उनमें बड़ी रैलीज आपको देखने को मिलेंगी, तो बड़ा पेशेंस भी वहाँ पर रिक्वायर्ड होता है। तो इसीलिए स्मॉल कैप की जब भी बात करो तो हमेशा थोड़ा बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से सोचें, मंथली वीकली डेली, ये, ये, ये एरियाज आपके ध्यान में होने चाहिए। तो ये सारी चीज़ें देखिए, अभी पैसा लो डिजिटल की हमने बात करी, ये सारी चीज़ें प्राइस एक्शन सीरीज में आपको बहुत अच्छे से समझा रखी, तो आप इसको देखिए, सीखिए और प्रैक्टिस कीजिए। प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे हमने बड़े टाइम फ्रेम की बात कर रखी है, छोटे टाइम फ्रेम की बात कर रखी है, और जनरली जब हम मिड कैप स्मॉल कैप को पिक्चर में लाते हैं तो क्या है, बड़े टाइम फ्रेम फोकस में। जब हम इंट्राडे की बात करेंगे तो हमारे पास कौन से पंद्रह मिनट पाँच मिनट एक मिनट ये वाले टाइम फ्रेम पिक्चर में आते हैं। तो टाइम फ्रेम के अंडरस्टैंडिंग के बारे में भी हमने काफ़ी चीज़ें यहाँ पे बाद में कर रखी है, इनको देखें प्राइस एक्शन सीरीज से। और वाइंड अप करता हूँ वीडियो को, आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सीखते रहें, प्रैक्टिस जरूर करें और कमेंट के थ्रू हमें भी मोटिवेट करते रहें। And thank you, thank you for watching the video.